गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज 23 फरवरी 2022 है। Dainik Jagran के राष्ट्रीय संस्करण का कंप्लीट न्यूज एनालिसिस करेंगे, जो upsc, STATE PCS या किसी भी one day exam के Prelims, Mains और Interview तीनों ही पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होगा। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ इसे शेयर कर दें। कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई सुझाव देना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं और वीडियो को निश्चित तौर पे लाइक कर दें। फर्स्ट पेज पे जो ये न्यूज़ है, रूस और यूक्रेन का विवाद, रूस और यूक्रेन के विवाद को लेकर के मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, उसमें मैं डिटेल से डिस्कस करूंगा कि आखिर इस विवाद की शुरुआत कब से हुई है। रूस और यूक्रेन में विवाद उसी तरह का विवाद है जिस तरह से भारत और पाकिस्तान में विवाद है। यूक्रेन भी कहीं ना कहीं रूस का पार्ट पहले था, पाकिस्तान भी कहीं ना कहीं भारत का पार्ट पहले था। तो इसी तरह का कुछ विवाद है रूस और यूक्रेन के बीच में, लेकिन ये विवाद इतना बढ़ चुका है कि विश्व लेवल तक ये फैल चुका है, विश्व के देश इससे प्रभावित हो रहे हैं। और इस विवाद को लेकर के कल एक मीटिंग आयोजित की गई थी यूएनएससी की, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की एक मीटिंग आयोजित की गई थी। अगर भारत को आप देखिएगा तो भारत ने इस मीटिंग में दोनों ही पक्ष से शांति बनाने की अपील की है। यूएनएससी का भारत एक मेंबर है, यूएनएससी का टोटल 15 मेंबर होता है, जिसमें 5 अस्थायी सदस्य होता है और 10 अस्थायी सदस्य होता है। तो भारत वर्तमान में United Nation Security Council, United Nation Security Council का एक सदस्य, एक अस्थायी मेंबर है। तो भारत ने सधी तौर पे प्रतिक्रिया दी है। भारत का दोनों से अच्छा संबंध रहा है, यूक्रेन से भी अच्छा संबंध रहा है और रूस से भी भारत का अच्छा संबंध रहा है। अब देखिए विवाद का जड़ क्या है, बेसिकली मैं डिटेल से डिस्कस कर दूंगा वीडियो, सेपरेट वीडियो में, लेकिन थोड़ा सा बेसिक पॉइंट में डिस्कस करता हूँ। यहाँ आपको दिखेगा विवाद का जड़ इस पॉइंट में, पुतिन के इस स्टेटमेंट में आपको विवाद का जड़ दिखेगा। विवाद का जड़ है यूक्रेन का नाटो में सम्मिलित होने का सहमति देना। यूक्रेन जो है नाटो में सम्मिलित होना चाहता, नाटो में पार्टिसिपेट करना चाहता। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद विश्व दो धड़ा में बट गया था, एक यूएसए का धड़ा था और दूसरा था यूएसएसआर का, यानी रूस का एक धड़ा था। यूएसए के धड़े के जो मेंबर कंट्री थे या यूएसए के जो सपोर्टर कंट्री थे उसको नाटो कहा गया। और पश्चिमी यूरोप अगर आप देखेंगे, ये जो पश्चिमी यूरोप का पार्ट है, ये मैक्सिमम देश जो है नाटो का सदस्य है। नाटो का सदस्य होने का मतलब कि नाटो के एक देश पे हमला मतलब पूरे नाटो पे हमला। यानी मान लेते हैं कि कल के डेट में यूक्रेन अगर नाटो में शामिल होता है तो इसका सिंपल मतलब ये होगा कि रूस अगर यूक्रेन पे हमला करता है, इसका मतलब ये हुआ कि रूस अमेरिका पे भी हमला कर रहा है, रूस फ्रांस पे भी हमला कर रहा है, रूस जर्मनी पे भी हमला कर रहा है, रूस जितने भी नाटो के देश हैं सभी पे हमला कर रहा है और सभी मिलकर रिटेलिएट करेंगे। तो यही नाटो का एक मकसद है।
कि नाटो के एक देश पे आक्रमण मतलब नाटो के सभी देश पे आक्रमण, और ऐसे कंडीशन में नाटो के सभी देश मिलकर रिटेलिएट करेंगे। अब यूक्रेन क्या कह रहा था कि यूक्रेन कह रहा था कि मैं जो नाटो में शामिल हो जाऊंगा। रूस का कहना है कि आप नाटो में शामिल होने की जिद छोड़िए। अगर यूक्रेन नाटो में शामिल हो जाता है तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि अमेरिका का मिलिट्री बेस भी नाटो में होगा, फ्रांस का मिलिट्री बेस भी यहाँ पे होगा, और यहाँ से कहीं ना कहीं रूस को जो है टारगेट करना आसान हो जाएगा अमेरिका के लिए। यहाँ से रूस को टारगेट करना नाटो के लिए आसान हो जाएगा। इसलिए कभी भी रूस नहीं चाहता है कि यूक्रेन नाटो का सदस्य बने। तो इस पर डिटेल से मैं सेपरेट वीडियो बना करके डिस्कस कर दूंगा। आज मुझे समय मिलेगा तो मैं आज ही डिस्कस कर दूंगा। कल मैंने एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पे वीडियो बनाया था, INDIA UAE RELATION पर वीडियो बनाया था, आपने नहीं देखा है तो जाकर के देख लीजिएगा। लगभग डिटेल्स मैंने उस वीडियो में डिस्कस किया था भारत यूएई संबंध और खास करके जो सीपा साइन हुआ है, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट जो साइन हुआ है इंडिया और यूएई के बीच में, उस पर भी हमने डिटेल से चर्चा वहाँ पे किया है। बाकी फर्स्ट पेज पे कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। इटली से वापस लाई जाएगी भगवान अवलोकितेश्वर पद्मपाणि की मूर्ति। अब देखिए इस तरह का जो मूर्ति है, अगर आप देख रहे होंगे, गौर कर रहे होंगे, तो कनाडा से माँ अन्नपूर्णा की मूर्ति आ रही है वाराणसी, इनफैक्ट आ चुकी है। उसके बाद ब्रिटेन से भी कुछ मूर्ति जो है हमारी जो चली गई थी वहाँ पे, या कुछ वहाँ पे जो चला गया था इलीगल तरीके से, ब्रिटेन भी उसे इंडिया को रिटर्न कर रहा है। इसी तरह से इटली भी जो हमारी धरोहर रही है, हमारी मूर्ति रही है, जो कहीं ना कहीं इलीगल रूप से इटली पहुंच चुका है, उसे रिटर्न कर रहा है। तो ये जो पॉइंट है, ये सारे के सारे पॉइंट Prelims पर्सपेक्टिव से आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। हो सकता है आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि कौन सी मूर्ति कनाडा से इंडिया आई है, कौन सी मूर्ति जो है इटली से इंडिया आई है, कौन सी मूर्ति ब्रिटेन से इंडिया आई है। वनडे एग्जाम में, स्टेट पीसीएस में और यूपीएससी में दोनों जगह ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए आपको मैं एक प्रश्न देता हूं, आप लोग इसको खोजिएगा कि ये जो मूर्ति है भगवान बुद्ध की मूर्ति है, अवलोकितेश्वर पद्मपाणि की मूर्ति, ये किससे संबंधित है? बौद्ध धर्म के किस संप्रदाय से संबंधित है? क्या यह हीनयान से संबंधित है? क्या ये महायान से संबंधित है? क्या ये ब्रजयान से संबंधित है? तो इसको, इसका जवाब हमें कमेंट सेक्शन में आप सभी लोग अटेम्प्ट कीजिएगा। पेगासस प्रकरण में सर्वोच्च न्यायालय शुक्रवार को करेगा सुनवाई। मैंने कल भी डिस्कस किया था कि पेगासस को लेकर के जो समिति बनी थी, जस्टिस आर वी रविंद्रन समिति, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने, सर्वोच्च न्यायालय के एक रिटायर्ड जस्टिस हैं आर वी रविंद्रन, उनकी अध्यक्षता में पेगासस की जांच पे एक समिति बनाई थी और इस समिति के रिकमेंडेशन से शुक्रवार से इसकी रेगुलर सुनवाई करेगा माननीय सर्वोच्च न्यायालय।
अब सुनवाई के बाद जो भी न्यूज़ होगा, देखिए सुनवाई के बाद जो भी सरकार को निर्देश देगा माननीय सर्वोच्च न्यायालय, वो निर्देश एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होगा। तो अभी ये डेली फिर चर्चा में रहेगा, डेली इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। माननीय सर्वोच्च न्यायालय का डिसीजन आने दीजिए, जो भी आएगा वो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होगा। और दूसरा ये है पीएमएलए एक्ट के बारे में दिया हुआ। पीएमएलए में मनी लॉन्ड्रिंग की अवधारणा की व्याप-, व्यापक, देखिए ईडी जो है, ईडी जो संगठन है, ईडी मतलब होता है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, हिंदी में कहा जाता है प्रवर्तन निदेशालय। ये संगठन बेसिकली दो कानून के उल्लंघन पे एक्शन लेता है। एक तो होता है PMLA, PMLA prevention of money laundering act, और दूसरा होता है FEMA, foreign exchange management act. तो ये दो एक्ट का उल्लंघन होता है तभी जाकर के ईडी एक्शन लेता है, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट एक्शन लेता है। और ईडी लगातार कहीं ना कहीं चर्चा में बना हुआ है, इसलिए ये न्यूज़ भी इंपॉर्टेंट है। PMLA prevention of money laundering act, basically money laundering act को रोकने के लिए या मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए भारत सरकार के द्वारा लाया गया था। अफगानिस्तान को भारत ने भेजी दस हज़ार मीट्रिक टन की पहली गेहूं खेप। अच्छा, ये गया है पाकिस्तान होकर के, मजे की बात है ये पाकिस्तान होकर गया है। और यहाँ पे आपको दिख रहा है ये जो ट्रक है, ट्रक पे इंडिया का आपको झंडा दिख जाएगा, ट्रक के ऊपर आपको इंडिया का झंडा दिख जाएगा। देखिए ये जा क्यों नहीं रहा था, इसका रीजन था, इसका रीजन था, इसका रीजन था, इसका रीजन ये था कि हमें पाकिस्तान एक्सेस नहीं दे रहा था, पाकिस्तान रास्ता नहीं दे रहा था। पाकिस्तान का कहना था कि एक काम करते हैं, हम ट्रक जो है अपना ट्रक हम आपको भेजते हैं, आप उसमें लोड कर दीजिए, ट्रक का खर्चा आप दे दीजिएगा और हम उसे अफगानिस्तान तक पहुंचा देंगे। ये पाकिस्तान का कहना था कि पाकिस्तान अपनी ट्रक इंडिया को भेजेगी, इंडिया उस ट्रक में जो गेहूं लोड करेंगे और उसको अफगानिस्तान तक भेज देंगे। तो इससे दो चीज़ें होता, एक चीज़ ये होता है कि पाकिस्तान अपनी ट्रक अगर भेजता तो पाकिस्तान के ट्रक पे पाकिस्तान का लोगो होता, पाकिस्तान का झंडा होता, और जब ये ट्रक अफगानिस्तान जाता तो कहीं ना कहीं अफगानिस्तान में पाकिस्तान के प्रति गुडविल क्रिएट होता, तो हम ऐसा नहीं चाह रहे थे। और दूसरा ये था कि पाकिस्तान अगर मान लीजिए पाकिस्तान का ट्रक होता, पाकिस्तान ले जाता, तो ऐसे कंडीशन में हो सकता है बीच रास्ते में कई जो टन है, हज़ारों टन हो सकता है अन पाकिस्तान के लोग चोरी कर लें या पाकिस्तान के सरकार उठा लें। जितना हम सामान भेजे तो उतना सामान अफगानिस्तान तक नहीं पहुंच पाता, जितना गेहूं हम भेजना चाहते थे उतना अफगानिस्तान तक नहीं पहुंच पाता। तो ये दोनों ही रीज़न था कि भारत ने इसको डिनाई कर दिया। और भारत का कहना था कि हम अपना ट्रक भेजेंगे अफगानिस्तान और हमको आप रास्ता दीजिए बस।
तो पाकिस्तान इसे भी एक्सेप्ट नहीं किया। तो काफ़ी लंबी बातचीत के बाद एक बात क्लियर हुई, एक जगह आकर के सहमति दोनों में बना कि ट्रक जो है वो अफगानिस्तान से आएगा। ट्रक अफगानिस्तान से इंडिया आया, तो ये जो ट्रक है ये अफगानी ट्रक है, अफगानिस्तान से इंडिया आया और यहाँ से सामान लेकर के सीधे अफगानिस्तान चला जाएगा। अच्छी बात यह है कि इसमें भारत के जो लोगो वगैरह हैं या भारत के झंडा वगैरह हैं आपको हर जगह दिखेगा। तो एक गुडविल जेस्चर भी कहीं ना कहीं अफगानिस्तान के लोगों के प्रति, अफगानिस्तान के लोग में भारत के प्रति क्रिएट होगा। ग्रामीण क्षेत्रों के विकास का रास्ता तैयार। तो ग्रामीण क्षेत्र को लेकर के सरकार कई सारे काम कर रही है और उसी का एक पार्ट है national rural infrastructure development authority. तो उसी के संबंधित में ये न्यूज़ दिया हुआ और खास करके जियो टैगिंग हो रहा, 45 लाख से अधिक ग्रामीण सड़क का जियो टैगिंग हो चुका है। तो इसको एक बार आप लोग पढ़ लीजिएगा। दवा कंपनियां का डॉक्टरों को मुफ्त चीज़ों देना कानूनी प्रतिबंध। दवा कंपनी आप देखते होंगे कि डॉक्टर को लुभाने के लिए कई सारी मुफ्त चीज़ें दे देती है कि ताकि उसका दवा लिखे, उस कंपनी का दवा उस डॉक्टर के द्वारा लिखा जाए। तो ये माननीय सर्वोच्च न्यायालय का कहना है कि ये कानूनन प्रतिबंध है, आप डॉक्टर को लुभाने के लिए मुफ्त चीज़ें नहीं दे सकते हैं। देखिए ये जो न्यूज़ है, रूस विश्व में दूसरा सबसे बड़ा प्राकृतिक गैस का उत्पादक है। रूस विश्व में सबसे बड़ा प्राकृतिक गैस का स्टोरेज रखता है, भंडारण रखता है। तो विश्व में सबसे अधिक प्राकृतिक गैस का भंडारण रूस के पास है और विश्व में सबसे अधिक प्राकृतिक गैस का उत्पादन करता है यूएसए, सेकेंड नंबर पे रूस आता है। तो ऐसे कंडीशन में रूस अगर यूक्रेन विवाद हुआ तो उससे क्या होगा कि क्रूड ऑयल की कीमत भी बढ़ेगी और साथ ही साथ प्राकृतिक गैस का कीमत भी बढ़ेगा। तो इसी को लेकर के भारत लगातार स्थिति को ऑब्जर्व कर रहा है। इससे पहले भी आप देखते होंगे कि अरब संकट हुआ था, तो अरब संकट में भी क्रूड ऑयल की कीमत बढ़ गया था। उससे पहले नाइन्टी सिक्स सेवेंटी के आसपास संकट आया था अरब में, तो उस समय भी क्रूड की कीमत बढ़ा था। तो क्रूड ऑयल की कीमत बढ़ना भारत के लिए खतरनाक कंडीशन होता है हमेशा। भारत की चीज़ें महंगी होती है, अगर हमारे यहाँ पेट्रोलियम महंगा होता है तो सबकी सब चीज़ महंगी हो जाती है। कुछ शर्तों के साथ सरकारी विभाग शेयर कर सकेंगे डेटा। सरकारी विभाग, आईटी मंत्रालय के अनुसार जो सरकारी विभाग होंगे, देखिए डाटा प्रोटेक्शन इंपॉर्टेंट है और डाटा प्रोटेक्शन को लेकर के मैं लगातार आपके साथ चर्चा करता हूँ, लेकिन डाटा प्रोटेक्शन को लेकर के भारत में कोई कॉन्क्रीट कानून नहीं है। जस्टिस बी एन श्रीकृष्णा समिति बनी थी, बी एन श्रीकृष्णा समिति बनी थी और ये समिति ने जो है डाटा प्रोटेक्शन को लेकर के कई सारे रिकमेंडेशन सरकार को दिए थे, कई सारे सुझाव दिए थे।
बी एन श्री कृष्णा समिति के रिकमेंडेशन के आधार पर संसद में एक कानून पेश भी हुआ था, डाटा प्रोटेक्शन एक्ट। लेकिन वो कानून जो पेश हुआ था उसको संसद की अस्थायी समिति के पास भेज दिया गया। तो पिछले दो वर्ष से वो कानून जो है संसद की अस्थायी समिति के पास लंबित है और जैसे ही वो कानून बनेगा वो एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट होगा, हमारे देश के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा। तो डाटा की सुरक्षा करना सबसे अधिक इंपॉर्टेंट है और डाटा की सुरक्षा को लेकर के कोई कॉन्क्रीट कानून नहीं है। तो हम लोग वेट कर रहे हैं कि जस्टिस बी एन श्रीकृष्णा समिति के रिकमेंडेशन के आधार पर जो संसद में कानून पेश हुआ था वो संसद की अस्थायी समिति जल्दी से उस पर सुनवाई करके फिर संसद में भेज दे। तो कुछ शर्तों के साथ सरकारी विभाग शेयर कर सकेंगे डाटा, बेसिक इंफॉर्मेशन है। खुद को बेनकाब करने वाले पाखंडी, देखिए मैं इस पर डिटेल से डिस्कस नहीं करूंगा, लेकिन एक पॉइंट मैं बस डिस्कस करना चाहता हूं। कनाडा को लेकर के ये इशू है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये इशू मैं डिस्कस करना चाहूँगा। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने जब भारत में किसान आंदोलन चल रहा था और किसान की मांग क्या थी, किसान की एक मांग यह भी थी कि हमें एमएसपी दीजिए, हमें सब्सिडी दीजिए। तो इस आंदोलन का समर्थन किया था कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने। और वही कनाडा भारत के खिलाफ डब्ल्यूटीओ गया हुआ। डब्ल्यूटीओ में भारत के खिलाफ कनाडा है। क्यों भारत के खिलाफ डब्ल्यूटीओ में है? क्योंकि भारत अपने किसानों को सब्सिडी देता है, भारत उर्वरक पे सब्सिडी देता है, भारत कई सारी चीज़ों पे अपने किसानों को सब्सिडी देता है। तो एक तरफ तक कनाडा के पीएम जो है किसान आंदोलन का समर्थन करते थे और दूसरी तरफ वही कनाडा के जो है पीएम, वही कनाडा भारत के खिलाफ डब्ल्यूटीओ गया हुआ है क्योंकि भारत अपने किसानों का समर्थ किसानों को सब्सिडी देता है। तो आप सोच कर देखिए, तो यहाँ जब आप किसान का समर्थन कर रहे हैं कनाडा के प्रधानमंत्री, तो इसका मतलब ये हो रहा है कि आप इस बात का समर्थन कर रहे हैं कि सरकार को अपने किसानों को अधिक से अधिक सब्सिडी देना चाहिए, तो फिर आप डब्ल्यूटीओ में क्यों गए? तो इसको कहा जाता है दोहरी नीति, इसी को कहा जाता है पाखंड नीति। बहरहाल एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं था, बस देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 2023 में जो है मोटे अनाज का ईयर घोषित किया गया। मोटा अनाज मरवा, बचपन में हम लोग मरवा की रोटी खाते थे और आज मुझे पता चल रहा है कि मरवा को भी मोटा अनाज कहा जाता है। तो 2023 में यूएन के द्वारा भारत के सुझाव पे या भारत के सजेशन पे 2023 को मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया। 2023 मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया यूनाइटेड नेशन के द्वारा भारत के सुझाव पे। तो अब आपको एडिटोरियल इस तरह से आएगा, आपको इस तरह से न्यूज आएगा कि मोटे अनाज का क्या इंपॉर्टेंस है, तो मोटे अनाज का इंपॉर्टेंस यह भी है कि भारत में जो कुपोषण की समस्या है, विश्व में सबसे अधिक कुपोषण की समस्या भारत में है जनसंख्या के लिहाज से। तो उस कुपोषण को दूर करने में चूंकि मोटे अनाज में कई सारे विटामिन होते हैं, लोहांश होते हैं, प्रोटीन होते हैं, फाइबर होता है, तो मोटे अनाज के माध्यम से विश्व स्तर पर कुपोषण की समस्या को दूर किया जा सकता है और खास करके भारत में कुपोषण की समस्या को दूर किया जा सकता है। अगर आप मोटे अनाज का यूज करते हैं तो आपको डायबिटीज़ नहीं होगा, आपको हृदय का रोग नहीं होगा, आपको मोटापा नहीं होगा। तो कई सारा फायदा है मोटे अनाज का। और पहले के लोग खूब खाते थे मोटे अनाज, तो इसलिए पहले के लोग आज से काफ़ी स्वस्थ हुआ करते थे। स्वास्थ्य सेवाओं का डिजिटल विस्तार, अगेन ये जो न्यूज़ संबंधित है ये संबंधित है कि डिजिटल स्वास्थ्य सेवा को डिजिटल क्या-क्या किया गया और खास करके बजट 2022-23 में स्वास्थ्य सेवा के किस प्रोविज़न को डिजिटल किया गया, इसको आप लोग डिटेल से पढ़िएगा। और ख़ास करके अगर मेरे बजट सेशन आपने नहीं देखा, बजट पे जो मैंने वीडियो बनाया था नहीं देखा तो जाकर के देख लीजिएगा, वहाँ भी हमने इस बात की चर्चा किया था। पीएम मोदी ने एक योजना लॉन्च किया 27 सितंबर 2021 को, और ये योजना था नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन। राष्ट्रीय स्वास्थ्य आईडी प्रणाली मिलेगी जिससे हर व्यक्ति का डेटा सुरक्षित होगा। ये योजना आने का रीजन क्या था? ये योजना आने का मतलब था कि जिस तरह से आधार कार्ड होता है, ये आधार कार्ड मान लीजिए है, इसमें आपका आधार नंबर कुछ होता है, उसी तरह से एक आईडी आपको मिलेगा, राष्ट्रीय स्वास्थ्य आईडी, नेशनल हेल्थ आईडी। इस आईडी पे एक नंबर होगा, उस नंबर को जब भी आप मान लीजिए किसी डॉक्टर के पास जाइएगा तो आप ये अपना आईडी लेकर जाइएगा, डॉक्टर अपने सिस्टम में, अपने लैपटॉप में इस आपके आईडी नंबर को डालेगा और जैसे ही इंटर करेगा आपका पूरा पूरा डाटा डॉक्टर के पास आ जाएगा कि ये व्यक्ति ने कब किस डॉक्टर से दिखाया था, ये व्यक्ति को कब किस पैथोलॉजी ने क्या रिपोर्ट दिया था, क्या रिकमेंडेशन दिया था, इसको कब क्या समस्याएं रही हैं। तो आपके हर एक मेडिकल हेल्थ को का जो डाटा है वो सारा का सारा डाटा सामने आ जाएगा उसके। तो आपको पेपरलेस हेल्थ सिस्टम को पेपरलेस करने के लिए भी कहीं ना कहीं यह सिस्टम आया है। और एक डॉक्टर के लिए भी इंपॉर्टेंट है कि उसको पता चल जाए कि सामने वाले जो पेशेंट है उसको कब कब क्या क्या समस्याएं रही है। तो निश्चित तौर पे एक सकारात्मक कदम इसको आप कहेंगे, हेल्थ को डिजिटल करने का एक शानदार मिशन इसको आप कह सकते हैं। अस्पताल को सरल और सुगम बनाएगी और नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर वी के पॉल की अध्यक्षता में गठित समिति ने एकीकृत स्वास्थ्य प्रणाली पर काम कर रही है। तो इसको लेकर के जो काम कर रही है डॉक्टर वी के पॉल समिति काम कर रही है बेसिकली। इसका पॉजिटिव पॉइंट क्या है? ईज ऑफ ट्रीटमेंट होगा, यानी ट्रीटमेंट करने में डॉक्टर को जो अपने पेशेंट को ट्रीटमेंट करने में आसानी होगा, डॉक्टर के पास बेहतर डाटा होगा, one nation one IT card system होगा।
डॉक्टर का और हॉस्पिटल का डाटा उपलब्ध आसानी से होगा, अस्पतालों तक पहुंच बढ़ेगी और पेपर बचेगा, जिससे पर्यावरण सुरक्षा होगा। तो पेपरलेस हो जाएगा, और पेपरलेस हो जाएगा तो जो हजारों लाखों जंगल जो कट रहे हैं वो जंगल कटने से बचेंगे, जिससे पर्यावरण की सुरक्षा होगा। तो ये तो पॉजिटिव पॉइंट है। अब देखिए इसको लेकर के चुनौती क्या है। पहला चुनौती हमारे पास है डाटा सिक्योरिटी। क्या पेशेंट का जो मान लीजिए कोई हेल्थ की समस्या है, क्या उसका डाटा सार्वजनिक हो सकता है? हो सकता है। तो डाटा सिक्योरिटी को लेकर के और डाटा प्राइवेसी को लेकर के काम करने की जरूरत है। नेशनल हेल्थ सर्विस ब्रिटेन में था और ब्रिटेन में कहीं ना कहीं असफल रहा। ये जो व्यवस्था हम इंडिया में करने वाले हैं, इससे पहले ब्रिटेन में था, तो ब्रिटेन में ये चीज़ें असफल रहा है। तो ब्रिटेन में ये असफल क्यों रहा, इस बात को स्टडी करके हमें इंडिया में इसे इम्प्लीमेंट करने की आवश्यकता है। और राइट टू हेल्थ हमें देना चाहिए, यानी सभी को हमें मुफ्त में इलाज की व्यवस्था करनी चाहिए। तो दो तीन चुनौती, ज़्यादा चुनौती नहीं है, बाकी इसको पढ़ लीजिएगा। इसमें कई, जैसे ई संजीवनी पोर्टल की बात किया गया है इसमें, तो ई संजीवनी पोर्टल, पोर्टल भी बेसिकली कहीं ना कहीं ऑनलाइन हेल्थ सर्विस से संबंधित है। टेली मेडिसिन के माध्यम से आपको डॉक्टर का एक्सेस मिल जाएगा और डॉक्टर से आप ऑनलाइन बात कर सकते हैं या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से डॉक्टर से आप बात कर सकते हैं। देखिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। अगर बजट में आप देखिएगा गौर से 2022-23 का जो बजट है इस बार का, तो सरकार डिजिटल अर्थव्यवस्था की ओर जाना चाहती है। सरकार डिजिटल एजुकेशन को बढ़ावा दे रही है, सरकार बढ़ावा दे रही है डिजिटल हेल्थ को बढ़ावा दे रही है, सरकार डिजिटलाइजेशन को लेकर के डिजिटल बैंक को सरकार बढ़ावा दे रही है। तो कई सारी चीज़ सरकार डिजिटल डिजिटलाइजेशन की ओर सरकार जा रही है। तो वर्तमान के नीड है डिजिटलाइजेशन। बाकी इसको पढ़ लीजिएगा आप लोग, इसको भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। यूएनएससी में रूस को नहीं मिला किसी देश का समर्थन, कोई देश ने रूस को प्रत्यक्ष तौर पे समर्थन नहीं किया। इनफैक्ट जो रूस के क्लोजेस्ट एलाय है चीन, उन्होंने भी प्रत्यक्ष तौर पे समर्थन नहीं किया और भारत ने सभी प्रतिक्रिया दी है। भारत ने कहा है कि दोनों ही पक्ष रूस और यूक्रेन शांति से मिलकर के बातचीत करके बातचीत के माध्यम से इसका समाधान करें, क्योंकि भारत का दोनों के साथ अच्छा संबंध है। देखिए ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट है। हमारे देश के विदेश मंत्री गए हुए हैं अभी फ्रांस, इस पर भी अगर कोई डेवलपमेंट आएगा तो मैं सेपरेट वीडियो बना करके डिस्कस कर दूंगा। लेकिन हमारे देश के विदेश मंत्री फ्रांस गए हुए हैं, पेरिस गए हुए हैं और पेरिस में हिंद प्रशांत पे यूरोपीय संघ की जो है मंत्री स्तरीय फोरम को वो शामिल होंगे, उसको अध्यक्षता उसमें शामिल होंगे और उसमें चर्चा करेंगे।
तो बेसिकली यूरोपीय यूनियन की मीटिंग होने वाली है फ्रांस में, उस मीटिंग में हमारे देश के विदेश मंत्री संबोधित करेंगे और यूरोपीय यूनियन का वर्तमान का अध्यक्ष फ्रांस है, तो इसलिए हमारे देश के विदेश मंत्री फ्रांस गए हुए हैं। और भारत चाहता है कि हिंद प्रशांत क्षेत्र को लेकर के यूरोपीय यूनियन एक कॉन्क्रीट डिसीजन पे पहुंचे, यूरोपीय यूनियन अपनी भागीदारी सुनिश्चित करे हिंद प्रशांत क्षेत्र के डेवलपमेंट में, इंडो पैसिफिक क्षेत्र के डेवलपमेंट में हिंद प्रशांत क्षेत्र अपनी भागीदारी को सुनिश्चित करे और इसके डेवलपमेंट में पार्टिसिपेट करे, ताकि इस क्षेत्र में चीन का प्रभाव कम हो सके। चलिए आज हमारे पास इतना ही न्यूज़ था। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you so much. Please do like, share and subscribe. Thank you.